हम सबने अकसर सादियों में इस बात को नोटिस किया है कि दूला अपने दुलहन को लेने के लिए घोडी पर बैठ कर जाता है। वैसे लड़किया बच्पन से ही अपने सपनों के राजकुमार के बारे में सोचती है कि उनका राजकुमार घोडी पर चढ़ कर उनको लेने आएगा और अक्सर आप लोगों के मन में ये सवाल तो जरूर आता होगा कि शादी में दूला हमेशा घोडी पर क्यों बैठता है इस सवाल का जवाब जानने के लिए वीडियो को लाष्ट तक देखें तो चलिए दोस्तों वीना टाइम वेश्ट के वीडियो को स्टार करते हैं दरसल इसका संबंध हिंदू धर्म की कुछ पौरारिक कथाओ से है फिर चाहे भगवान स्री किस्ने रुकमडी का विवा हो या रामसीता का ऐसा कहा जाता है कि उस टाइम की सिचुएशन युद्ध जैसी हुआ करती थी और यही कारर है कि वे अपनी पत्नी को लाने के लिए घोडी पर जाया करते थे और यहीं से घोडी पर दुलन लाने की परंपरा के शुरुवात हुई वैसे तो घोडे को वीरता और सोरी का परतीक माना जाता है तो वहीं घोडी को उसकी उत्पत्ति का कारक बताया गया है घोडी बुद्धिमान, चतुर और एक्सपर्ट होती है और हमारे देश में साधी भी एक फेस्टिवल की तरह मनाया जाता है और यहाँ दूले को राजा जैसा सम्मान दिया जाता है शाधी किसमें लड़के माथे पर फूलों का सहरा बांध कर गोडी पर चड़ता है और सभी लोग मिल जुल कर जस्ट मनाते हैं और उन दिनों में घर का माहौल कुछ अलग हो जाता है तो आशा करता हूँ दोस्तों अब आप समझ गये होंगे कि आखिर दूला गोडी पर क्यों चड़ता है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और जल्द ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ